हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel home tips. Migraine, जिसे आधे सिर का दर्द भी कहा जाता है, आम सिर दर्द से कहीं अधिक पेनफुल होता है। जब किसी को माइग्रेन अटैक होता है तो व्यक्ति बहुत अधिक बेचैन हो जाता है और बहुत तेज़ दर्द भी होता है। इस स्थिति में अक्सर लोग दवाइयों का सेवन करते हैं। हालाँकि माइग्रेन अटैक से बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि इसके ट्रिगर को पहचान कर उससे बचा जाए। वैसे जब भी माइग्रेन ट्रिगर की बात होती है तो हम तनाव, नींद या अन्य कई कारकों को जिम्मेदार ठहराते हैं, लेकिन क्या आपको पता है आपका फूड भी इसके लिए जिम्मेदार हो सकता है? जी हाँ, ऐसे कई फूड्स होते हैं जो आपके माइग्रेन की समस्या को बहुत अधिक बढ़ा सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आप इन फूड्स का सेवन करना जारी रखते हैं तो इससे आपको बार-बार माइग्रेन अटैक होता है और आपको बहुत अधिक कष्ट सहना पड़ सकता है। तो चलिए आज हम आपको इन फूड आइटम्स के बारे में बताते हैं जिससे माइग्रेन का दर्द बढ़ सकता है। इसमें सबसे पहले आता है कैफीन। कैफीन को यूँ तो सिर दर्द से राहत पाने के लिए जाना जाता है, लेकिन अगर आप एकदम से बहुत अधिक कैफीन का सेवन नियमित रूप से शुरू कर देते हैं तो आपके माइग्रेन की समस्या बढ़ सकती है। अगर आप कैफीन लेना ही चाहते हो तो इसे सीमित मात्रा में लें। आप दिन में दो कप से अधिक चाय या कॉफ़ी का सेवन करने से बचें। अगला है चीज़ या फिर मीट। अगर आप चीज़ या चिकन आदि का सेवन करते हैं तो यह भी आपको माइग्रेन की समस्या को बढ़ा सकता है। दरअसल इन प्रोडक्ट्स में नाइट्राइट या फिर नाइट्रेट पाया जाता है जो माइग्रेन को ट्रिगर करने के लिए माना जाता है। इसके अलावा इसमें नमक की मात्रा भी अच्छी होती है। अगर आप डेली रूटीन में आवश्यकता से अधिक नमक का सेवन करते हैं तो आपकी बॉडी को हाइड्रेट करते हैं। जब शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो इससे आपको सिर दर्द होता है। अगला है चॉकलेट। चॉकलेट खास तौर से डार्क चॉकलेट को भी आपको अवॉइड करना चाहिए। दरअसल इसमें भी कैफीन कंटेंट काफ़ी अधिक होता है जो आपके माइग्रेन को ट्रिगर कर सकता है। अगला है आर्टिफिशियल स्वीटनेस। कई प्रोसेस फूड में आर्टिफिशियल स्वीटनेस को शामिल किया जाता है। यह वास्तव में शुगर ऑल्टरनेटिव होते हैं जिसे फूड को मीठा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वास्तव में यह स्वीटनेस माइग्रेन को ट्रिगर करते हैं, इसीलिए आपको इनका सेवन नहीं करना चाहिए। अगला है अल्कोहल। अल्कोहल का सेवन भी स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि यह कई तरह की समस्याएँ खड़ी कर सकता है। विशेष रूप से अगर आपको अक्सर सिर दर्द या माइग्रेन की शिकायत रहती है तो आपको अल्कोहल का सेवन करने से बचना चाहिए। अल्कोहल में भी रेड वाइन खास तौर से माइग्रेन को ट्रिगर कर सकती है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि अल्कोहल का सेवन करने से आपकी बॉडी डिहाइड्रेट होना शुरू हो जाती है और शरीर में पानी की कमी और सिर दर्द की समस्या बढ़ जाती है। अगला है चाइनीज़ फ़ूड। आपको शायद पता ना हो, लेकिन चाइनीज़ फ़ूड भी माइग्रेन के दर्द को बढ़ा सकता है। मार्केट में मिलने वाला चाइनीज़ फ़ूड या सोया सॉस में एमएसजी यानी कि मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है। अगर इसका अधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो इससे बार बार माइग्रेन का दर्द हो सकता है। इसलिए जहाँ तक हो सके आप चाइनीज़ फ़ूड को अवॉइड करें। अगर आप इसका सेवन करना भी चाहते हैं तो सुनिश्चित कर ले कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसका सेवन ना करें, बहुत ही कम मात्रा में इसका सेवन करें। I hope आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी।